तो मूवी की स्टार्टिंग इटली से होती है जहां पर हम दो आदमियों को देखती है जो कि टावर की सर्विसिंग करने के लिए आये होती है क्योंकि उसमें सिगनल की प्रोब्लम होती है जिसके बाद उन में से एक आदमी उपर प्रोब्लम का पता लगाने के लिए जाता है वहीं दूसरा आदमी अपनी कार में चला जाता है लेकिन थोरी ही देर में उसे कुछ आवाज सुनाई देती है जिसे सुनकर वो बाहर चेक करने के लिए जाता है और जब वो बाहर जाता है तो तब उसे वहां उसके साथी का कटा हुआ पैर मिलता है जिसे देखकर वो काफी डल जाता है और इससे पहले कि वो कुछ कर पाता काफी सारे मोस्किटोज उस पर हामला कर देते हैं जिसके बास ही इंशिफ्ट होता है एक ग्रूप की ओर जो कि होलिडे इंजोई करने के लिए सिटी से बाहर पहाडों में जा रही होते हैं लेकिन रास्ते में उनका जीपियस सिगनल प्रोब्लम होने की वज़े से वर्क नहीं करता जिसके कारण वे सभी काफी कनफ्यूज हो जाते हैं कि उन्हें कहां जाना चाहिए मगर तभी उन्हें रास्ते में दो आदमी मिलते हैं जो कि काफी अजीब तरह से बिहेव करते हैं और वहां से चले जाते हैं लेकिन दूसरी तरह हम लाइनल नाम के एक आदमी को देखते हैं जो कि हनी कलेक्ट करने के लिए जाता है मगर जब वो वहां जाता है तो तब उसे वहां सभी मदुमक्या मरी हुई पाती है जिसे देखकर वो थोड़ा घबरा जाता है कि तभी उसे वहां पर एक ओटो दिखाई द और इन सब के बाद लाइनल वहां से चला जाता है उसी दात हम डेविड को देखते हैं जो कि अपने सभी फ्रेंड्स के साथ बात कर रहा होता है लेकिन इतने में ही लिकी जो की टीवी देख रहा होता है वो सभी को एक न्यूज देखने के लिए बुलाता है जिसमें कि एक इस बारे में बात करी रहे होते हैं कि तभी इतने में ही वहां पर सभी लाइट्स ओफ हो जाती है जिसकी वजह से रिकी डेविड और क्रिस्टिन को छोड़ कर सभी लोग नीचे बेस्मेंट में में स्विच को ढूनने के लिए चले जाते हैं और कुछ देर तक ढूनने के बाद उने वहां स्विच मिल ही जाता है वहीं दूसरे तरफ हम उसकिलर अर्मांडो को देखते हैं जो कि एक कार में मौजूद होता है और कुछ दूर तक जाने के बाद उसे रास्ते में रबैका नाम की एक लड़की दिखाई देती है जिसकी कार दरसल खराब हो गई होती जिसकी वजह से वो अर्मांडो से लिफ्ट ले लेती है वहीं आगे हम वापिस डेविट को देखते हैं जो कि अपने सभी फ्रेंड्स के साथ डिनर कर रहा होता है इसी बीच मोरो नोटिस करती है कि बाहर कोई है हाला कि कोई उसकी बात पर बलीव नहीं करता क्योंकि वो हम प्रैंक करती रहती थी। और आखिर में जब वे चैक करते हैं तो उन्हें वहां पर लाइनल दिखाई देता है। जिसे देखकर वे सभी काफी घवरा जाते हैं। मगर तभी डेवीडू ने बताता है कि वो उनके विला का केयर टेकर है। फिर लाइनल उन सब को वहाँ से जाने के लिए बोलता है। क्योंकि वहाँ पर काफी सारे मोस्किटोस आने वाले होती है। और वे सिल्फ पानी और स्मॉक को छोड़ कर किसी भी चीज से नहीं डरते थे। और अगर बायचान सब विला के अंदर आ गए तो उन में से कोई भी जिन्दा नहीं बच पाएगा। लेकिन लाइनल के बातों का यकिन वहाँ पर कोई नहीं करता। और सभी सोचते हैं कि उसने ड्रग लिया है। जिसके बाल लाइनल वहाँ से चला जाता है। वहीं आगे डिनर करने के बाद उन में से मोरो नाम की एक लटकी नहाने के लिए चली जाती है। जहांपर एक मॉस्कुटो चुपके से वहाँ आ जाता है। और इससे पहले कि वह उसे काट पाता मोरा सावर चालू कर देती है। जिसके कारण वह वहाँ से भाग जाता है। दूसरी तरफ अर्मैंडो अब रबैका को अपनी कहानी बताता है। जिसे सुनकर रबैका थोड़ी इमोशनल हो जाती है। और कहती है कि तुम कोई मुझ्रिम नहीं हो, तुम तो बस इस समाज के सिकार हो। और बस ये कहने के बाद वो उसकी पुलिस से बचने के लिए मदद करती है। और उसे उस विला में ले जाती है जहाँ पर डेविड और बाकी सब लोग रह रही होते हैं। और जैसे ही अर्मांडो विला पहुंसता है तो वो योहनस पर गन पोइंट कर देता है और उससे कार की किज मांगता है। लेकिन इसे बीच योहनस नोटिस करता है कि वहाँ कुछ आ रहा है कि तबी इतने में वहाँ पर काफी सारे मोस्किटोस आ जाते हैं। और अर्मांडो पर हमला कर देते हैं जिसकी वजह से उसकी बड़ी ही बेरहमी से मोत हो जाती है। और ये सब देखकर वे सबी काफी डर जाते हैं और सारी विंडोस को बंद कर देते हैं। हालाकि उनके विंडो बंद करने से पहले ही कुछ मोस्किटोस अंदर आ जाते हैं मगर वे सब उन मोस्किटोस को माल देते हैं वहीं दूसरी तरफ रबैका अपकार के अंदर छुप जाती हैं जिसके बाद वे सबी काफी पैनिक हो जाते हैं और सोचते हैं कि ऐसा रियल में कै की हेल्प के लिए बुलाएंगे और वे सब एक एरो की हेल्प से उसे मैसिस सेड़ करने की कोशिश करते हैं, हलाके स्टार्टिंग के दो सोट्स मिस हो जाते हैं, लेकिन सोट्स मिस होने के बावजूद भी लाइनल उनका मैसिस देख लेता है, मगर ये बात उन्हें नहीं पत मियान उनसे वो एरो गलती से उनके एक फ्रेंड के पेट में लग जाता है, जिसके कारन उसे ब्लीडिंग होने लगती है, दूसरी तरफ हम कुछ पुलिस ओफिसर्स को देखती हैं, जो की अर्मैंडो को ढूनते हुए उसी टावर के पास पहुंचती है, जो की हमने मूवी के स्टार्टिंग में देखा था, जहां पर उन्हें एक डेट बोरी मिलती है, जो की तरहसल पूरी डिस्फिगर्ड हो चुकी होती है, जिसे देखकर पुलिस ओफिसर्स को लगता है कि ये सब अर्मैंडो ने किया है, लेकिन असलियत में ऐसा कुछ नहीं होता, वही लाइन करते हैं, तब तक वे उन्हें कुछ भी नहीं करेंगे, लेकिन इस्मोक के एंड होते ही वे उन पर अटेक कर देंगे, फिर लाइनल सभी से पूचता है कि उनके पास क्या क्या काम की चीज़े हैं, हालाकि ज्यादतर लोगों के पास काम की कोई भी चीज नहीं होती, लेकिन एक के पास एक बैक ड्रग्स होता है मगर लाइनल उन्हें बताता है कि ये उन सब को पचाने के लिए काफी नहीं है वहीं आगे लिखी लाइनल के साथ इसमो करते हुए उसके घर बचा हुआ ड्रग्स लेने के लिए चला जाता है जिसके दर्मियान विरास्ते में अर्मैंडो की कार भी चेक करते हैं लेकिन उन्हें उसमें कुछ नहीं मिलता और जब वे दोनों घर पहुँचते हैं तो उन्हें वहाँ पर काफी सारे मोस्किटोस दिखाई देते हैं जिसके सासाथ उन्हें वहाँ रबैका भी मिलती है जोकी अभी भी जिन्दा होती है फिर वे दोनों उसे विला में ले जाते हैं जहां पर मोरो रिकी से पूस्ती है कि मोस्किटोस ने इसे क्यों नहीं खाया तो रिकी उसे बताता है कि सायद उन्हें अपने एक्स लखने के लिए एक बोडी की जरूरत है इसलिए या फिर भी इसे बाद में खाने वाले थी कि तभी इसे बीच में नोटिस करते हैं कि वे मोस्किटोज अब वहां से जा रही हैं और वे कहीं और नहीं बल्कि लाइनल के नेबर के यहां चा रही होते हैं जहां पर लाइनल का नेबर उन पर एक गैस स्प्रे करता है जिससे की काफी मोस्किटोज मारे जाते हैं मगर इसकी बावजूद भी बाकी बचे हुए मोश्किटोज उसे बड़ी बेरहमी से माल देते हैं भही आगे हम वापस रिकी को देखते हैं जो कि रिसर्ट्स परपस के लिए एक मोश्किटो को बोटल में रख लेता है जिसके दोरान हम एक मोस्किटो को देखते हैं जो की इवोल होकर साइज में और भी बड़ा हो जाता है दूसरी तरफ सभी लोग अभी ये डिसाइड करते हैं कि उनमें से कुछ लोग बाहर जाकर हेल्प के लिए पुलिस को लाएंगे मगर रबैका उन्हें बताती है कि वे मोस्किटो कार के अंदर भी आ जाते हैं जिसके बाद मोरो उन्हें बताती है कि अगर भी स्मोक करते हुए कार से जाएंगे तो कोई प्रोब्लम नहीं होगी जिससे कि सभी एगरी करते हैं और मोरो डेविड की करजन के साथ पुलिस को बुलाने के लिए चली जाती है मगर जाने से पहले डेविड का करजन उसे मना कर देता है क्योंकि उसने अपनी लाइफ में पहले कभी स्मोक नहीं किया होता लेकिन इसके बावजूद मोरो उसे मना लेती है और वहाँ से चली जाती है वही अब थोड़ी ही दूर जाने पर उन्हें रास्ते में पुलिस मिलती है जो कि उनके कार देखकर सोचती है कि उसमें अर्मैंडो है लेकिन जैसे ही वे दोनों कार से बाहर निकलते हैं तो तभी वे मॉस्किटोज उन पुलिस ओफिसर्स पर अटैक कर देते हैं और उन्हें मार डालते हैं मगर इससे पहले कि वे मॉस्किटोज मोरो और उसके फ्रेंड पर हमला करते वे दोनों भाग कर पानी में कूच जाते हैं जिसकी वज़ा से वे मरते मरते बचते हैं इसी बीच रिक्यून मॉस्किटोज के बारे में पता लगा लेता है कि ये सारे मॉस्किटोज उनके कोर का एक पार्ट है जो कि उन्हें कहीं से कंट्रोल कर रहा है और साथ ही मेरे की उन्हें ये भी बताता है कि उनका कोर कही छुपा होगा और जितना जादा वो खाएगा वो उतना ही जल्दी एडल्ट हो जाएगा दरसल वे मॉस्किटोस तो बस छोटे बच्चे होते हैं जिने की उनकी मदर कंट्रोल कर रही होती है कि तभी इतने में वहाँ पर सभी लाइट्स ओफ हो जाती है जिसके बाद योहैनस और लाइनल नीचे स्विच चेक करने के लिए चले जाते हैं जहां पर उन्हें एक काफी बड़ा मॉस्किटो दिखाई देता है जिसे देखकर वे दोनों पूरी तरह से डर जाते हैं फिर वे दोनों भाग कर अंदर जाते हैं और सभी को ये बात बताते हैं जिसके बाद वे सभी काफी घबरा जाते हैं और सोचते हैं कि वे इतने बड़े साइज के मौश्किटो को कैसे माल सकते हैं जिस पर लाइनल उन्हें सजेस्ट करता है कि वे फर्टिलाइजर का योज करके एक बॉम बना सकते हैं जिससे कि सभी एगरी भी करते हैं और इसलिए योहनस, डैविड और लाइनल स्मोक करते हुए एक ओटो से फर्टिलाइजर लेने के लिए निकल जाते हैं। मगर जल्द ही उन पर काफी सारे मोस्किटोज हमला कर देते हैं। जिसके कारण उनका ओटो आउट ओफ कंट्रोल हो जाता है और ट्रैक से साइड हो जाता है। लेकिन जब वे सभी उस ओटो से बाहर निकलते हैं तो उन्हें वहाँ पर एक भी मोस्किटो नहीं मिलता। जिसके बाद सीन सिफ्ट होता है और हम रिकी को देखते हैं। जिसे की अब पता चल चुका होता है की लबैका के अंदर मोस्किटो ने अपने अंडे दिये हैं। जिससे की वो उससे काफी डर जाता है और इससे पहले की लबैका के मूँ से निकलेवे मोस्किटो रिकी पर हमला कर पातें। क्रिस्टीन वहां आकर उसे जला देती है और रिकी को बचा लेती है इसे बीच हमें वे तीन आदमी दिखाये जाते हैं जिनने की हमने मूवी के स्टार्टिंग में देखा था और अब वे तीनों अपने कैम्प में जाते हैं और जैसे ही वे अपने कैम्प में जाते हैं कि जिसके बाद वे सब बॉम को मॉस्किटोज के कोर में रखने के लिए चले जाते हैं और जैसे ही वे बेस्मेंट में जाते हैं तो वे देखते हैं कि अब वो मॉस्किटोज कोर और भी जादा बड़ा हो चुका है और आखिर मेरी की हिम्मत जुटा कर बॉम को वहां रख देता है, जिसके बाद वे सब विला से निकल कर भागने लगते हैं, वही मोरो और उसका दोस्त भी अब विला के पास आ चुकी होते हैं, और उन पर भी मॉस्किटोज ने अटैक कर दिया होता है, लेकिन इससे पहले कि वे उन पर हमला कर पाते, वो बॉम बलास्ट हो जाता है, जिससे कि वहां पर काफी बड़ा धमाका होता है, और उस धमाके की वज़े से वहां मौजूद सभी मॉस्किटोज मारे जाते हैं, और वे सब भी बेहोस हो जाते हैं, जिसके बाद वहां पर एक साइंटिस्ट की ट आपको वहां से निकाल देते हैं, और सभी को बताते हैं कि वे सब काफी लखी थे, कि इससे बच गए, साथी में वे एज़ेंट उन लोगों को उन मौस्किटोज के बारे में किसी को भी बताने से मना करते हैं, और अगर उन्होंने ये बात किसी को बताई, तो वे उनके खि अचानक से आ जाता है, और उन दोनों पर हमला कर देता है, और इसी के साथ हमारी मूवी यहां खतम हो जाती है,